Welcome students, आज मैं आपको फिर थ्री मार्क्स का एक एक्स्ट्रा थ्योरम बताने वाला हूँ। क्लास टेन के मैथ के चैप्टर नंबर टेन का ये एप्लीकेशन या एक्स्ट्रा थ्योरम है, एप्लीकेशन नंबर एट है। Okay, chapter ten theorems related to cyclic quadrilateral. Cyclic quadrilateral से जुड़े हुए थ्योरम्स या चक्रीय चतुर्भुज से संबंधित प्रमेय। तो इसका एप्लीकेशन नंबर एट ये इम्पोर्टेंट है। इससे पहले इस चैप्टर का मैंने एप्लीकेशन नंबर सेवन बनाया था, वो भी इम्पोर्टेंट है। इसका सेवन, एट और नाइन ये तीनों ही इम्पोर्टेंट है थ्री मार्क्स के एक्स्ट्रा थ्योरम या Rider के लिए। ओके, तो एप्लीकेशन एट में क्या है, देखिए क्या प्रूव करना है। क्वेश्चन में है the middle points of two chords A P and A Q of a circle with centre O are R and S respectively. कहा जा रहा है ओ सेंटर वाला या ओ केंद्र वाला एक सर्कल है और उसका दो कोड है, दो जीबा है, एक कोड है ए पी और दूसरा कोड है ए क्यू, ठीक है। और इन दोनों कोड का जो मिडिल पॉइंट है यानी मध्य बिंदु, तो मिडिल पॉइंट क्या है, ए पी का मिडिल पॉइंट आर है और ए क्यू का मिडिल पॉइंट है एस। ओके, अब हमें प्रूफ क्या करना है, हमें प्रूफ या प्रमाण करना है। Let us prove that the four points O R A S, ये जो चार पॉइंट है ये कॉन्साइक्लिक होंगे, ठीक है, चक्रीय होंगे, चक्रीय बिंदु या कॉन्साइक्लिक होंगे। तो कॉन्साइक्लिक मतलब तो इससे पहले भी मैंने बताया, दोबारा मैं बता दे रहा हूँ। कॉन्साइक्लिक ऐसे चार पॉइंट्स को बोलते हैं, ऐसे चार बिंदु को कहते हैं जो एक ही सर्कल या एक ही वृत्त के ऊपर में होंगे। एक ही सर्कल के ऊपर अगर वो चारों पॉइंट होते हैं तो उसको हम लोग कॉन्साइक्लिक बोलते हैं, ठीक है। इस थ्योरम में या इस प्रमेय में प्रूव करने के लिए, कॉन्साइक्लिक प्रूव करने के लिए हम यहाँ पे एक थ्योरम को जो इसी चैप्टर का है लेकिन वो सिलेबस में नहीं है, उसको हम यूज़ करेंगे। वो थ्योरम या प्रमेय क्या है, इसी चैप्टर का आप एक थ्योरम जानते हैं जो सिलेबस में हो, थ्योरम नंबर थर्टी एट या प्रमेय अड़तीस है। थ्योरम नंबर थर्टी एट में क्या है कि एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल या एक चक्रीय चतुर्भुज का जो अपोजिट एंगल होता है, जो विपरीत कोण होता है, अपोजिट एंगल वो क्या होता है, सप्लीमेंट्री होता है, ठीक है, संपूरक होता है, तो यानी उन दोनों को जोड़कर एक सौ अस्सी डिग्री होता है। The opposite angle of a cyclic quadrilateral are a supplementary. Cyclic quadrilateral का अपोजिट एंगल सप्लीमेंट्री होता है, यानी उनको जोड़कर कितना होगा, एक सौ अस्सी डिग्री होता है, ठीक है। ये तो इस सिलेबस वाला थ्योरम है, थ्योरम नंबर थर्टी एट प्रमेय थर्टी एट। लेकिन उसके बाद ठीक एक और थ्योरम है जो मैं आपको यहाँ दिखा दूँ पहले।
तो वो थ्योरम है थ्योरम नंबर थर्टी नाइन। ये थ्योरम सिलेबस में नहीं है, proof is not included in the evaluation, ये सिलेबस में नहीं है, लेकिन इसमें जो बात लिखा गया है, जो स्टेटमेंट है, ये इसको यूज़ करके हम उसको प्रूफ करेंगे। इसका जो स्टेटमेंट है वो ठीक थ्योरम नंबर थर्टी एट पर मैं थर्टी एट का ठीक ये उल्टा समझ लीजिए। थ्योरम नंबर थर्टी एट में बोला गया था साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल है, चक्रीय चतुर्भुज है, तो अपोजिट एंगल क्या होगा, सप्लीमेंट्री होगा, यानी उनको जोड़कर एक सौ अस्सी होगा, अपोजिट एंगल या विपरीत कोण को जोड़कर एक सौ अस्सी होगा। इसमें ठीक उसका उल्टा क्या है कि अगर एक क्वाड्रिलेटरल है, एक चतुर्भुज है, यानी साइक्लिक नहीं बोला है, ठीक है, साइक्लिक नहीं बोला है, चक्रीय नहीं बोला है, और सिर्फ क्वाड्रिलेटरल बोला है, सिर्फ एक चतुर्भुज बोला है। अगर एक क्वाड्रिलेटरल का ऑपोजिट एंगल यानी उनका विपरीत कोण, ऑपोजिट एंगल को अगर जोड़कर वो सप्लीमेंट्री हो गया, अगर वो एक सौ अस्सी डिग्री हो गया जोड़कर, तो फिर वो चारों पॉइंट जो होंगे उस क्वाड्रिलेटरल के चारों जो बिंदु होंगे वो कॉन्साइक्लिक होंगे। वो क्या होंगे, कॉन्साइक्लिक होंगे, यानी वो चारों पॉइंट जो एक सर्कल के ऊपर में आएंगे। यानी जस्ट ये हम थ्योरम थर्टी एट का ऑपोजिट बोल सकते हैं। उसमें साइक्लिक बोला गया तब वो एंगल जोड़कर एक सौ अस्सी होगा, और इसमें ये कहा गया कि अगर एंगल जोड़कर एक सौ अस्सी होता है, दो कोण जोड़कर एक सौ अस्सी होता है, तो फिर वो चारों पॉइंट साइक्लिक होंगे, कॉन्साइक्लिक होंगे, ठीक है, चक्रीय होंगे। जब कॉन्साइक्लिक होंगे तो फिर वो क्वाड्रिलेटरल भी क्या बन जाएगा, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बन जाएगा, चक्रीय चतुर्भुज बन जाएगा। तो इस स्टेटमेंट को हम यूज़ करेंगे, ओके। तो अब हम आ जाते हैं स्टूडेंट्स इस थ्योरम या प्रमेय में। तो सबसे पहले तो हमें एक सर्कल बनाना पड़ेगा, वृत्त बनाना होगा जिसका सेंटर या केंद्र ओ है। ये हो गया सर्कल, सेंटर ओ है। इसमें दो कोड बनाना पड़ेगा, एक ए पी और ए क्यू बनाना पड़ेगा। ए पी कोड ये वाला ए पी कोड या जीवा है, ठीक है, और ये दूसरा कोड है ए क्यू कोड या जीवा है, ठीक है। और साथ में क्या कहा गया था, ए पी का जो मिडिल पॉइंट है यानी केंद्रीय बिंदु है, ये सॉरी मध्य बिंदु है, ए पी का है आर, ए पी का क्या है, आर है, ये इसका मिडिल पॉइंट है, ठीक है। मिडिल पॉइंट या मध्य बिंदु का मतलब ये हो रहा है कि ये दोनों आधा आधा में बढ़ जाएगा, ए आर आधा होगा और आर पी आधा हो जाएगा, ठीक है, A R equal to R P, ठीक है, ये आधा आधा हो गया। और ए क्यू का जो है मिडिल पॉइंट है या मध्य बिंदु एस है, ठीक है, तो ये आधा आधा में बढ़ जाएगा क्योंकि ये मिडिल पॉइंट है। ए एस और एस क्यू ये आधा आधा हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा, ठीक है। तो ये दिया हुआ था the middle points of two chords A P and A Q of a circle with centre O are R and S respectively, ये दिया हुआ था। और हमें क्या प्रूव करना है, हमें प्रूव करना है, टू प्रूव या प्रमाण करना है the four points O R A S are concyclic. ये जो चारों पॉइंट है कौन कौन से, ओ आर ए और एस, ये चारों जो पॉइंट है ये कॉन्साइक्लिक होंगे, चक्कर ये होंगे। कॉन्साइक्लिक का मतलब ये होगा कि ये चारों पॉइंट भी जो है एक सर्कल के ऊपर में आएंगे, यानी अगर हम यहाँ एक सर्कल बनाएंगे इस तरह से, ऐसे एक सर्कल मैं यहाँ समझाने के लिए बना दे रहा हूँ, ऐसे ये सर्कल मैंने एक बनाया है, ठीक है। तो ये सर्कल बनाने से क्या होगा, ये चारों पॉइंट जो है सर्कल के ऊपर में आएंगे, तो ये कॉन्साइक्लिक होगा। तो ये प्रूव करना है। तो प्रूव करने के लिए हम क्या करेंगे, कंस्ट्रक्शन यहाँ पे करेंगे अंकन कि ओ तो था, ओ से आर और ओ से आर और ओ से एस को मिलाया नहीं गया तो उसको मिला देंगे। ओ से आर को हमने मिलाया और ओ से एस को मिला दिया। O R and O S are joined, O R और ओ एस को हमने ज्वाइन कर दिया। ओके, ज्वाइन कर देने से ये एक क्या बन जा रहा है, एक क्वाड्रिलेटरल बन जा रहा है, चतुर्भुज बन जा रहा है, चार साइड वाला या चार भुजा वाला। अब हम आते हैं प्रूफ। प्रूफ जो है इसका इजी है, थोड़ा सा खाली समझना है आपको, ठीक है। प्रूफ करने के लिए हमें क्या दिखाना है, इस क्वाड्रिलेटरल या चतुर्भुज का अपोजिट एंगल, दो अपोजिट एंगल को जोड़कर 180 हमें बस दिखाना है। अगर दोनों को जोड़कर 180 हो गया तो जस्ट अभी जो मैंने थ्योरम बताया, थ्योरम 39 या प्रमेय 39, उसके हिसाब से क्या बन जाएगा, ये चारों पॉइंट कॉन्साइक्लिक हो जाएगा, चक्रीय हो जाएगा। जस्ट हमें दो अपोजिट एंगल को जोड़कर कितना दिखाना है, 180 दिखाना है। तो उसके लिए हम कैसे स्टार्ट करें प्रूफ में, देखिए O R bisect the chord A D कहा जा रहा है। ओ आर जो है, ये ओ आर ये ए पी कोड या जीवा को बाइसेक्ट कर रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है यानी दो बराबर हिस्सों में बांट दे रहा है, यानी समद्विखंड कर रहा है। तो क्या ये सही है, ओ आर ए पी को बाइसेक्ट कर रहा है? तो देखिए क्वेश्चन ही में तो बोला गया है कि आर जो है ए पी का क्या है, मिडिल पॉइंट है, मध्य बिंदु है। तो फिर ये दोनों बराबर बराबर हिस्सों में बढ़ गया, ए आर और आर पी दोनों बराबर है, यानी दो बराबर टुकड़ों में बढ़ गया हिस्सों में। तो क्या हो गया, इसी को तो हम लोग बोलते हैं बाइसेक्ट, यानी दो बराबर हिस्सों में बांट देना। तो ये अगर ओ आर हम ज्वाइन करते हैं तो ये तो पहले ही से दो हिस्सों में बटा हुआ है, यानी बाइसेक्ट तो पहले ही से हो करें, ठीक है। तो ओ आर क्या कर रहा है, ए पी को दो हिस्सों में बाइसेक्ट कर दे रहा है, बराबर हिस्सों में, ठीक है, इक्वल पार्ट में। तो ओ आर तो ए डी को बाइसेक्ट कर रहा है, सॉरी यहाँ पे ए डी नहीं होगा, ये ए पी होगा, ये मिस्टेक है, ए पी, ठीक है। तो ओ आर अगर ए पी को दो बराबर हिस्सों में बाइसेक्ट कर रहा है, समद्विखंड कर रहा है, तो यहाँ पर बोला गया इसलिए ओ आर जो है ये ए पी के ऊपर में क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा, यानी लंब होगा। ओ आर जो है ए पी के ऊपर में परपेंडिकुलर अमूद या लंब होगा। तो ये सही है। ये कहाँ से आया, ये इसके ऊपर परपेंडिकुलर कैसे हो गया, लंब कैसे हो गया? ये है थ्योरम नंबर 33 जो चैप्टर 3 का है, ठीक है। चैप्टर 3 में आपने ये थ्योरम 33 या प्रमेय 33 पढ़ा है कि अगर हम सर्कल या वृत्त के सेंटर से या केंद्र से किसी एक कोड या जीवा के ऊपर में अगर हम एक लाइन बनाते हैं और वो इसको दो बराबर हिस्सों में अगर बांट देता है तो फिर ये लाइन क्या हो जाता है, ये एक परपेंडिकुलर हो जाता है, लंब हो जाता है, ठीक है। तो इसलिए ये ओ आर क्या हो गया, ए पी के ऊपर में परपेंडिकुलर या लंब होगा। तो जब ये परपेंडिकुलर होगा तो क्या होगा, दोनों तरफ 90 90 डिग्री एंगल बनेगा, ठीक है, समकोण। तो ये हो जाएगा, इस तरफ भी क्या हो जाएगा 90, इस तरफ भी होगा 90। तो इधर की ज़रूरत नहीं है, हम इस तरफ वाला लेंगे 90, ओके, क्योंकि ये इस क्वाड्रिलेटरल या चतुर्भुज के अंदर हो रहा है, ठीक है? तो ये 90 हो जाएगा। तो ओ आर ए पी के ऊपर में क्या है, परपेंडिकुलर है, इसलिए that is A R O angle जो है, ए आर ओ ये जो एंगल हो रहा है या कोण, ये कितना हो जाएगा, 90 होगा। ठीक इसी तरह से ये जैसे परपेंडिकुलर हुआ, अब इस तरफ आ जाइए कि ओ एस क्या कर रहा है, ये भी ए क्यू को दो बराबर हिस्सों में बांट दे रहा है, बाइसेक्ट कर रहा है, ठीक है, समद्विखंड कर रहा है। तो ओ एस भी ये दोनों बराबर है, O S bisect the chord A Q, ये अब इसको दो बराबर हिस्सों में बांट रहा है, इसलिए क्या होगा, थ्योरम 33 के हिसाब से, प्रमेय 33 के हिसाब से ये ओ एस भी क्या हो जाएगा, ए क्यू के ऊपर में परपेंडिकुलर हो जाएगा या लंब हो जाएगा, ओके। और इसीलिए ये दोनों तरफ 90 90 होगा, तो इस तरफ भी क्या हो जाएगा, 90 हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये परपेंडिकुलर या लंब है। That is angle A S O, A S O ये 90 हो गया, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं इस क्वाड्रिलेटरल या चतुर्भुज में ए आर ओ एस, इस क्वाड्रिलेटरल में क्या हो रहा है देखिए, ये दोनों को जोड़कर 90 90 कितना हो जाएगा, 180 होगा। तो एंगल ए आर ओ या कोण A R O plus angle A S O, A S O, ये दोनों को जोड़कर कितना हो जाएगा, ये 90 प्लस ये 90, दोनों को जोड़कर 180 हो गया, ठीक है। तो एक क्वाड्रिलेटरल या एक चतुर्भुज में दो ऑपोजिट एंगल या विपरीत कोण को जोड़कर 180 हो रहा है, यानी ये सप्लीमेंट्री हो जा रहा है। तो फिर हम क्या बोलेंगे, जो अभी मैंने थ्योरम 39 बोला, इसी जो चैप्टर का बताया, उसके हिसाब से तब क्या हो जाएगा, ये चारों पॉइंट क्या होगा, कॉन्साइक्लिक हो जाएगा, चक्रीय बिंदु हो जाएगा, बस ये हो गया। तो वही बात यहाँ लिखा हुआ, सो ये दोनों जोड़कर 180, a pair of opposite angles of quadrilateral A R O S is supplementary. इस क्वाड्रिलेटरल या चतुर्भुज के दो अपोजिट एंगल या विपरीत कोण का जोड़ा जो है वो सप्लीमेंट्री है, ठीक है, यानी 180 है जोड़कर संपूरक है। So four points O R A S are concyclic, इसलिए चारों पॉइंट क्या हो जाएंगे, कॉन्साइक्लिक हो जाएंगे। ओके, तो उम्मीद करता हूँ आपको ये क्लियरली अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। बहुत ईजी है, मीडियम टाइप का ये लिखने ये थ्योरम है, पर मैं ये बस आपने क्या करना है कि इन दोनों को 90 90 दिखाना है, उसके लिए बहुत ईजी है, ये दिखाना है परपेंडिकुलर है, ये बाइसेक्ट कर रहा है तो ये परपेंडिकुलर होगा तो ये 90 होगा, ये परपेंडिकुलर होगा तो ये भी 90 होगा, दोनों को जोड़ देना है जस्ट। ओके, तो यहाँ तक ये हुआ। और इससे पिछले वाला जो मैंने एप्लीकेशन बताया था एप्लीकेशन 7, उसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा उस video का, आप उसको एक बार देख लीजिएगा। ओके, नेक्स्ट मैं इसका एप्लीकेशन नंबर 9 बताऊंगा फिर कभी इसके नेक्स्ट video में। ओके, थैंक यू. और मेरे वीडियोज़ अगर आपको अच्छे लगते हो तो आप इसको दूसरे अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें।